Hello friends, ITI technical zone में आपका हार्दिक स्वागत है। और प्रिय विद्यार्थियों, आज की अपडेट बहुत ही महत्वपूर्ण अपडेट रहेगी और ये अपडेट उन विद्यार्थियों के लिए रहेगी जो विद्यार्थी CTI करने के इच्छुक है या CTI करना चाहते हैं। तो आइए जान लेते हैं CTI के बारे में। CTI करने के बाद आप गवर्नमेंट ITI के अंदर, प्राइवेट ITI के अंदर, government polytechnic college, government BTech college, private polytechnic college, private BTech college, ठीक है ना, इनके अंदर आप वर्कशॉप इंस्ट्रक्टर लग सकते हो। बहुत ही अच्छा कोर्स रहेगा और ये एक साल का कोर्स होता है। तो आइए जान लेते हैं कि इसकी एडमिशन जो होते हैं वो कब होते हैं। तो प्रिय विद्यार्थियों, CTI के जो एडमिशन जो होते हैं हमेशा वो अप्रैल के अंदर इनके फॉर्म निकलते हैं। मई और जून के अंदर एक all India common entrance test होता है, ठीक है, जिसमें आपके सौ क्वेश्चन होते हैं, सौ क्वेश्चन रहेंगे और पिचहत्तर क्वेश्चन तो आपके ट्रेड से रिलेटिव होंगे और पच्चीस जो क्वेश्चन रहेंगे उसके अंदर मैथ आएगा, रीजनिंग आएगा और इंग्लिश आएगा, ठीक है ना। तो इसके अनुसार ये मेरिट बनती है और मेरिट के अनुसार ही आपके दाखिले होते हैं। तो ये जो एडमिशन जो होते हैं, क्योंकि थोड़ा अभी लेट प्रोसीजर चल रहा है क्योंकि देश और प्रदेश में कोविड नाइन्टीन कोरोना वायरस फैला हुआ है, इस वजह से थोड़ा डिले चल रहा है। तो जल्द ही CTI admission की डेट आने वाली है। तो उससे पहले कुछ इन्फॉर्मेशन है वो हमें जानना बहुत ही ज़रूरी है। और ये स्पेशल जो आज की जो वीडियो रहेगी ये Electrician और wireman विद्यार्थियों के लिए रहेगी, क्योंकि जब हम CTI के लिए आवेदन करते हैं, एडमिशन के लिए फॉर्म अप्लाई करते हैं, तो उसमें कुछ आपसे इन्फॉर्मेशन मांगी जाती है। एक तो इसमें आपसे कॉलेज जो CTI के रहेंगे, गवर्नमेंट कॉलेज चाहे प्राइवेट कॉलेज, तो उनकी चॉइस आपसे मांगी जाएगी कि भी आप कौन से कॉलेज के अंदर दाखिला लेना चाहते हो। तो ये कॉलेज आज मैं आपको इस वीडियो के माध्यम से बताऊंगा, साथ ही टोटल सीट कितनी रहेगी, कौन-कौन विद्यार्थी इसमें एलिजिबल रहेगा। तो आइए जान लेते हैं स्टेप बाय स्टेप। तो ये देखिए, आज आपको इस वीडियो के माध्यम से गवर्नमेंट जो कॉलेज के जो रहेंगे, CTI के कॉलेज जो रहेंगे, वो प्रॉपर आपको स्टेप बाय स्टेप हम पढ़ेंगे। और ये वीडियो स्पेशल Electrician और wireman विद्यार्थियों के लिए रहेगी। तो आइए अब बात करते हैं CTI की फुल फॉर्म क्या बनती है, क्राफ्ट ट्रेनिंग इंस्ट्रक्टर, और इसे CITS भी बोलते हैं, क्राफ्ट इंस्ट्रक्टर ट्रेनिंग स्कीम के नाम से भी ये जाना जाता है। और ये एक साल का कोर्स होता है और इसमें दो सेमेस्टर होते हैं। टोटल Electrician और wireman की जो सीट रहेगी वो आपकी रहेंगी छः सौ साठ। उसके बाद ये देखिए एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया क्या रहेगा, ITI NCVT होनी चाहिए, Electrician भी दो साल की होती है और wireman भी आपकी दो साल की होती है। उसके बाद में डिप्लोमा है, पॉलिटेक्निक डिप्लोमा आपका इलेक्ट्रिकल ब्रांच से होना चाहिए और ये तीन साल का आपके लिए डिप्लोमा रहेगा। उसके बाद में बीटेक है, बीटेक एक डिग्री यानी फोर ईयर की आपकी होती है और ये भी आपकी इलेक्ट्रिकल से होनी चाहिए, तब आप इसके अंदर CTI के अंदर दाखिला ले सकते हो। तो आइए जान लेते हैं कि टोटल सीट तो हमने देख ली, लेकिन स्टेप बाय स्टेप पढ़ेंगे भी कितने टोटल सेंटर रहेंगे और कहाँ पे कितनी सीट है। तो नंबर एक पे हम देखेंगे चेन्नई। चेन्नई में प्रिय विद्यार्थियों क्या है, एक सौ बीस सीट आपकी wireman और Electrician विद्यार्थियों के लिए रहेगी। नंबर दो पे रहेगी आपकी बीस सीट है कालीकट, यानी ये केरला के अंदर रहेगा आपका टोटल वहाँ पे सीट है आपकी बीस। और नंबर तीन पे देखेंगे बीस सीट पर रहेगी आपकी भुवनेश्वर में, ठीक है। नंबर चार पे रहेगा आपका अस्सी सीट है विद्यानगर हैदराबाद में। और नंबर पाँच पे रहेगा चालीस सीट आपकी रहेगी जोधपुर यानी राजस्थान में। उसके बाद में नंबर छः पे है साठ सीट रहेगी लुधियाना पंजाब में। उसके बाद नंबर आठ पे है अस्सी सीट रहेगी मुंबई। और नंबर नौ में हम देखेंगे अस्सी सीट रहेगी देहरादून में। उसके बाद है आपकी नंबर ग्यारह पे चालीस सीट हावड़ा यानी कोलकाता के अंदर। नंबर बारह पे देखेंगे अस्सी सीट रहेगी कानपुर में। और फोर्टीन नंबर चौदह नंबर पे रहेगा चालीस सीट रहेगी भुवनेश्वर में। तो प्रिय विद्यार्थियों, मैंने आपको बता दिया टोटल सीट कहाँ कहाँ पे रहेगी, तो ये आप कागज़ पे नोट कर सकते हो। जो नियर अबाउट आपका रहेगा वो सेंटर आप चॉइस में भर सकते हो। तो अगर आपको वीडियो अच्छी लगी है तो Electrician और wireman के जितने विद्यार्थी हैं उनको ये वीडियो ज़रूर भेज दें। और इससे संबंधित कोई भी अगर जानकारी लेना चाहते हो तो मुझे अवश्य comment करें। और फिर मिलता हूँ एक नई वीडियो के साथ, तब तक आपको जय हिंद, जय भारत, वंदे मातरम।